मैनपुरी जनपद में जेब कतरों के हौसले बुलंद हैं, किसी भी तरह का कोई खौफ नहीं है। लंबे समय तक अज्ञातवास पर रहे चोरों ने एक बार फिर से कस्बे में अपने कदम सक्रिय किए हैं। कुछ दिनों पूर्व ही कस्बा स्थित ग्रामीण बैंक से पैसे निकालने आई महिला के साथ आए टप्पेबाजों ने बैंक कैशियर को धोखा देकर 47,000 रुपए का चूना लगा दिया था। वैसा ही मामला शुक्रवार को एक बार फिर देखने को मिला। इस बार स्टेट बैंक की शाखा किशनी क्षेत्र के गांव कुतुपुर निवासी कृष्णा देवी पत्नी केदार सिंह पाल, जो कि पूर्व सैनिक हैं, अपने पति के साथ 50,000 रुपए निकालने आई थी। करीब 12 बजे उन्होंने कैश काउंटर से पैसे निकाल लिए और सारे पैसे एक छोटे से बैग में रख लिए। उसके बाद वह पासबुक अपडेट कराने के लिए लाइन में खड़ी हो गई। उनके पति भी उनके पास खड़े थे। इसी बीच किसी जेब कतरे ने उनके बैग को ब्लेड से चीर दिया और पैसे गायब कर दिए। कुछ देर के बाद जब उन्होंने बैग को देखा तो वह सन्न रह गई और रोने चिल्लाने लगी। सूचना पर थाना पुलिस भी पहुंच गई, पर सीसीटीवी कैमरे पर पासवर्ड पता न होने के कारण बैंक कर्मी सीसीटीवी कैमरे में कुछ नहीं देख सके। अब पुलिस पासवर्ड का इंतजार कर रही है। जैसे ही कुछ सबूत हाथ लगेंगे पुलिस कार्रवाई करेगी।
माता जी, क्या नाम है आपका?
कृष्णा देवी,
किसका रहने वाली हैं आप?
कुतुपुर।
क्या घटना हो गई आपके साथ?
हमारे साहब ये हिसाब हुई कि हमने पैसे निकाले 50,000 और बैंक मशीन जो है उस पर हम चढ़ाने के लिए किताब खड़ी हो गई। सो हम अपनी किताब चढ़ाने लगे, इतने में किसी ने मेरा पर्स काट दिया। जब मैं बाहर निकली तो मेरा हाथ ऐसा लगा, हमने कि मेरा बैग कैसे ये काटा किसने। और देख के हम रोड पड़ी एकदम, मम्मी मेरे किसी ने रुपया निकाल रहे थे जो बैग काट के, हम चिल्लाए पड़ी यहीं पर।
कितने पैसे निकाल लिए?
50,000 रुपये
नहीं, पैसे काय निकालने आती हो आप? पैसे काय किए हैं, मतलब जमा किए थे, काय किए हैं?
जमा नहीं थे, पेंशन क्या हमारी पेंशन मेरे पति जी की आती है फौज में।
अरे पति का कायम थे? अच्छा, फौज थे।
हाँ, फौज से रिटायर हुई।
बैंक में शिकायत की आपने इस बात की पैसे निकलने की? आपने बैंक में शिकायत की पैसे निकलने की?
हाँ, सो सबने छानबीन करते रहे, सो तो नंगा झारी लई, नंगा झारी लई सौरभ थे लड़का।
अच्छा, लोगों की तलाशी ली।
हाँ हाँ हाँ, तलाशी लई, जो निकाल मेरे पास खड़े थे वो निकल गई। दो औरतें थी और दो लड़के थे, वो निकल गए थे, वो वहाँ वही दिखा।
पुलिस आई थी? पुलिस आई थी?
हाँ, पुलिस आई, दरोगा जी आए थे।
क्या, कौन सा बैग? ये बैग देखा।
हाँ, ये तो तुम्हारी कसम काट के निकाले।
लड़ा देखो।